हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं जो क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फोर जो है हॉट्स क्वेश्चन भी कहलाता है। तो एक तरह से हम लोग आज हॉट्स क्वेश्चन करने वाले हैं, जो चैलेंजिंग क्वेश्चन भी हो सकता है, है ना, जिसको बोला जा सकता है। ये आपका सिलेबस से ही रिलेटेड रहता है, but question out of book रहता है, टेक्स्ट बुक का नहीं रहता, बल्कि बाहर से कहीं से अपनी तरफ से लाया जाता है, ठीक है, एग्जामिनर के ज़रिए। तो भाई आज हम लोग सॉल्व करेंगे और कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। बच्चों याद रखिए, हॉट्स क्वेश्चन के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो कैसा भी क्वेश्चन आने दो और कहीं से भी आने दो, आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों एक बात और है कि आज मैं क्वेश्चन फोर करा रहा हूँ, इससे पहले मैंने बहुत से क्वेश्चन कराए हैं, वो सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप चेक करिए और उन वीडियोस को ज़रूर देखिए। ख़ास बात यह भी है कि आप चैनल पे आते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो अच्छा लगा तो, ठीक है, ताकि आपको अपडेट मिलता रहे। Marbles of diameter 1.4 centimetre are dropped into beaker containing some water, ठीक है। कुछ मार्बल्स है, मार्बल कैसे होते हैं ना, सर्कल जैसा, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, मान के चलो हमारा जो है ये सर्कल जैसा मार्बल्स है और छोटे छोटे मार्बल्स ले लेता हूँ। ये छोटे मोटे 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 छोटे मोटे मार्बल्स है। देखो मार्बल नहीं बोला, मार्बल्स बोला है ना, छोटे मोटे मार्बल्स है। अब इसको किसी बीकर में डाल दिया गया। अब बीकर जो है हमारा, तो बीकर जो है इस तरह से शेप में होता है, आप बोल सकते हो सिलेंडर जैसा होता है ना, सिलेंडर, सिलेंड्रिकल शेप में होता है बीकर, ठीक है। इस तरीके से बीकर बना होता है, ओके, याद रहेगा आपको। यहाँ पे थोड़ा सा चोंच निकला रहता है इस पार्ट पे, इसका चोंच निकला रहता है बीकर का। तो भाई क्या बोल रहा है, आप क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं और कुछ पॉइंट पे ध्यान देते हैं। The diameter of the beaker is seven centimetre, find the how many marbles have been dropped in it if the water rises by 5.6 centimetre, ठीक है। तो इसके अंदर मार्बल्स है ना डाले गए और इसकी वजह से क्या है, वाटर कितना ऊपर आ गया। पहले वाटर कुछ भी रहा होगा, ये तो क्लियर नहीं किया ना कितना वाटर था, बट वाटर जो भी रहा होगा, थोड़ा बहुत जो भी रहा होगा, मान के चलो पहले वाटर यहाँ पे रहा होगा, यहाँ तक जो है आपका वाटर रहा होगा, इस पॉइंट तक, यहाँ तक आपका वाटर रहा होगा, ओके। फिर इसके बाद बोल रहा है कि उसमें 1.4 सेंटीमीटर है ना, मार्बल जो है उसका डायमीटर कितना है, ये मार्बल्स जो है इसका डायमीटर कितना बोल रहा है 1.4 सेंटीमीटर, ठीक है। इसको ड्रॉप किया गया और रेडियस क्या हो गया, अगर डायमीटर ये है तो रेडियस कितना होगा उसका हाफ, हाफ बोले तो 1.4 का हाफ कितना होता है 0.7 सेंटीमीटर हो गया। जब इसके अंदर ड्रॉप किया गया तो पानी राइज किया और पानी राइज कितना कर रहा है 5.6 सेंटीमीटर राइज कर रहा है, ठीक है। तो ये राइज कर दे रहा है कितना, if the water rises by 5.6 centimetre, अगर वाटर जो है राइज करके 5.6 सेंटीमीटर तक जा रहा है तो वाटर जो है यहां से लेकर मान के चलो यहां तक चले गया, ठीक है। अब वाटर यहां तक बच्चों आ गया 5.6 सेंटीमीटर और यहां पे कितना आया, कितना राइज किया 5.6 सेंटीमीटर राइज कर दिया आपका। और अपने को फाइंड क्या करना है, कितने मार्बल्स थे, ये जो मार्बल्स इसके अंदर डाला जा रहा है, जो मार्बल्स थे यहाँ पर, ये कितने मार्बल्स इसमें डाला गया, ये जो मार्बल छोटे छोटे इसके अंदर लाला के इसमें फेंका गया, इसमें मार्बल डाल दिया जा रहा है, है ना। तो कलर चेंज कर देता हूँ मैं, क्या लेता हूँ, ग्रीन लेता हूँ। छोटे छोटे मार्बल्स ला ला के इसके अंदर डाल दिया गया, है ना। जब मार्बल्स डाल दिया गया बच्चों तो ये लेवल पहले यहाँ तक था वाटर का, अब लेवल बढ़ के 5.6 तक हो गया, यानी 5.6 ऊपर चले गया। अभी क्यों ऊपर गया, ऊपर क्यों गया, क्योंकि मार्बल का जो वॉल्यूम है उसकी वजह से। मार्बल क्या किया, अंदर गया तो उतना जगह जो है उतना घेर लिया है, उतना प्लेस ले लिया है, तो पानी क्या करेगा, पानी को भी तो जगह चाहिए ना, तो उसका जगह किसने घेर लिया, मार्बल्स ने ले लिया। तो पानी क्या करेगा, ऊपर चले जाएगा, ऊपर जो खाली प्लेस है और ऊपर की तरफ बढ़ जाएगा, ठीक है। कौवे वाली कहानी सुने हो ना, मटके में देखता कौवा, पानी नहीं रहता, पानी बहुत कम रहता है, तो फिर क्या करता है, कंकरी लाता है और धीरे धीरे उसके अंदर डालता है और फिर पानी क्या होता है, ऊपर आ जाता है, ठीक है। बचपन में कहानी सुने होंगे ना, तो क्या होता है, फिर पानी पी लेता है, बहुत से कंकरिया डालता है। तो बस यहाँ पे मार्बल है, जैसे जैसे मार्बल डालेगा पानी का लेवल धीरे धीरे ऊपर बढ़ते चले जाएगा। ओके, तो आगे देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले क्या करोगे, आपका जो दिया है गिवन पार्ट में, तो radius of marbles, radius of marbles, marbles का जो रेडियस है पहले सबसे पहले हम लोग वो ले लेंगे। तो इसको ले लेता हूं मैं आर वन, ठीक है, आर वन ले लिया हमने। तो कैसे हासिल होगा, डी वन से डिवाइड कर दो टू, डी वन कितना था हमारे पास बच्चों, देखिए हमने 1.4 सेंटीमीटर, तो आर वन कितना आ गया हमारे पास, तो हमारे पास आर वन निकल के आ गया zero point seven, zero point seven centimetre. तो ये आर वन आ गया।
अब उसके बाद हम लोग are to निकालेंगे। Diameter of the beaker, beaker का डायमीटर कितना दिया है, सेवन सेंटीमीटर दिया है। तो यहाँ पे लिखूंगा radius of beaker, beaker, beaker का रेडियस क्या होगा, are to. ये कैसे आएगा, are to कैसे आएगा, डायमीटर को डिवाइड कर दो इसका। डायमीटर कितना था, सेवन सेंटीमीटर है ना, तो सेवन सेंटीमीटर को डिवाइड कर दो, seven divide by two, seven centimetre को टू से डिवाइड कर दो तो are to मिल जाएगा। तो कितना आ गया, सेवन सेंटी का हाफ क्या होता है, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आ गया। इतना क्लियर हो गया। अब अगला स्टेप करने का है, बताओ क्या करने का है। अब यहाँ पे अपने को मालूम करना पड़ेगा जो मार्बल्स जो मालूम करने बोला उसको हम लोग कंसिडर, उसको हम लोग कंसीडर कर लेते हैं, उसको अजम्पशन ले लेते हैं। हम लोग लेंगे, हम लोग क्या लेंगे, consider that that number of marbles, number of marbles x, है ना, मार्बल्स का नंबर क्या है, एक्स है, ठीक है। अब उसके बाद आपको लिखना है फॉर्मूला, ठीक है। क्या फॉर्मूला आएगा भाई, पानी देखो यहाँ तक, ये लेवल यहाँ तक चढ़ा है, पानी का लेवल यहाँ तक चढ़ा है, ठीक है। तो ये भी एक तरह से क्या है, पानी जब चढ़ेगा इस तरह से बनेगा। तो ये क्या दिख रहा है आपको, ये भी एक तरह से सिलेंडर है, ठीक है। और ये क्या होता है, हाइट हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है 5.6 सेंटीमीटर वो हाइट होता है, तो सिलेंडर का हाइट हो गया। तो यहाँ पे लिखूंगा वॉल्यूम ऑफ किसका, वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ किसका, यहाँ तक कितना जाए, क्या पार्ट है, volume of risen water, risen water, risen water equal होगा वॉल्यूम ऑफ मार्बल्स, ठीक है, volume of marbles, volume of marble, ठीक है। एक मार्बल है और एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो दुनिया भर के जितने मार्बल्स हैं वो आ जाएगा। तो volume of risen water equal to होगा वॉल्यूम ऑफ मार्बल्स, ठीक है। अब इसके आगे कैसे करेंगे समझना।
यहाँ पे सॉल्व करते हैं हम लोग, रेड कलर ही लेता हूँ। वॉल्यूम ऑफ राइजन वाटर, यहाँ पे सिलेंडर दिख रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, हाइट कितना है 5.6। तो पहले फॉर्मूला लिखता हूँ, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। आर वन था ना, radius of marble, radius of marble को क्या लिया हमने, आर टू, सॉरी, तो यहाँ पे are to लिखो, ये हो गया आपका are to. फिर ये क्या आएगा, four upon three pi R cube, ठीक है, पाई आर क्यूब, ये किसका आ गया, वॉल्यूम ऑफ मार्बल का हो गया, ओके। और यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे, किससे मल्टीप्लाई करोगे, एक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, ओके। अब वैल्यू पुट करो, जिसका जो वैल्यू रहेगा पुट कर दो। देखो पाई से पाई कट जाएगा, दोनों तरफ पाई है। Are to कितना हमारे पास, are to है three point five, R two है थ्री पॉइंट फाइव। फिर उसके बाद यहाँ पे एच, एच कितना दिया है, five point six centimetre, five point six centimetre, X four by three, R one कितना हमारे पास, तो आर वन देखो तीन बार है, तो आर वन किधर है भाई, यहाँ पे zero point seven, zero point seven, एक दो तीन, तीन बार लिख दिए zero point seven seven seven, ये हो गया। अब इसके अंदर देखो सभी से नीचे का पॉइंट हटाएंगे, देखो नीचे का पॉइंट हटाओगे तो ये हो गया, सॉरी ऊपर का, तो नीचे दस आ जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा दस आ जाएगा। पॉइंट हटाऊंगा तो नीचे टेन आएगा, क्यों टेन आएगा कि क्योंकि पॉइंट के बाद कितना डिजिट है, एक डिजिट है। यहाँ पे भी पॉइंट के बाद एक डिजिट है, इसलिए क्या आएगा, नीचे दस आएगा। दो डिजिट रहता तो सौ आता। Seven by ten, seven by ten, seven by ten हो गया। यहाँ पे देखो फाइव, थ्री पॉइंट फाइव एक बार और लिख दो, थ्री पॉइंट फाइव आपने लिख दिया, तो यहाँ पर जो होगा थ्री पॉइंट फाइव एक बार और आ जाएगा, यहाँ पे आपने थ्री पॉइंट फाइव एक बार और लिख दिया, है ना, ये दो बार थ्री पॉइंट फाइव है तो यहाँ पे आएगा आपको thirty five upon ten, thirty five upon ten यहाँ पर भी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो गौर करो आप लोग, आपको समझेगा। यहाँ पे तीन बार दस है, एक दो तीन, यहाँ पे तीन बार दस है, एक दो तीन, तो तीनों से तीनों कैंसिल हो गया। फिर उसके बाद देखो यहाँ पे हमने लिख दिया X thirty five multiply thirty five multiply fifty six. अब ये सब के सब नीचे ला दो, तो यहाँ पे आएगा चार, तीन बार सात है, तीन, ठीक है। अब जो कैंसिल हो सकता है बच्चों कैंसिल कर दो। ये देखो सेवन एट जा, ठीक है, सेवन फाइव जा, सेवन फाइव जा, ये कैंसिल हो गया। अब फोर से ये कैंसिल हो गया, फोर टू जा एट, तो ये कितना आ गया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दो आप, है ना, ट्वेंटी फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दो। और देखो थ्री मैंने नहीं लिखा है ना, तो थ्री भी ऊपर आएगा यहाँ पे, इसके बाजू में थ्री भी आएगा। ये थ्री मैंने यहाँ पे नहीं लिखा था तो थ्री भी लिख लो आप लोग, ये थ्री लिख लिया आपने, ये थ्री भी आ गया यहाँ पे। अब बचा क्या, फाइव फाइव और थ्री, ये पूरा का पूरा आप नीचे लिख दो जो बचा, थ्री मल्टीप्लाई, यहाँ से पाँच बचा, यहाँ से पाँच बचा, यहाँ से दो बचा, तीनों को मल्टीप्लाई कर दो। मल्टीप्लाई करके बताओ कितना आएगा। पाँच को पाँच से मल्टीप्लाई किया कितना होगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया कितना होगा फिफ्टी, फिफ्टी थ्री जा कितना होता है वन फिफ्टी होता है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन फिफ्टी। तो कितने मार्बल्स हैं टोटल, जो यहाँ पे मार्बल्स थे एक सौ पचास मार्बल इस बीकर में डाले गए, तो ये पार्ट जो है राइज किया गया। समझ में आया सभी को? स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब ये देखो क्वेश्चन दिया है, एबीसी और डीबीसी है वह कॉमन बेस बीसी। ये कॉमन बेस क्या है बीसी, ये कॉमन बेस दिख रहा है। किस ट्रायंगल की बात कर रहा है, एबीसी के अंदर ए बी सी, ये ऊपर वाला जो बड़ा वाला है और नीचे वाला बड़ा वाला, दोनों की बात कर रहा है। बीसी कॉमन बेस है और प्रूफ करना है, क्या प्रूफ करना है, ये प्रूफ करना है कि एबीसी जो है ए ओ अपॉन डी ओ, यानी कि ये जो साइड दिख रहा है ए ओ अपॉन डी ओ है ना, तो दोनों एरिया का जो रेशियो किसके इक्वल है, ये जो साइड है इसके रेशियो के इक्वल है। तो हमको टू प्रूफ लिखना है। सबसे पहले क्या प्रूफ करना है, हमको प्रूफ करना है भाई कि ए ओ अपॉन डी ओ, ये हमको भैया प्रूफ करना है। तो चलो बच्चों आ जाते हैं, प्रूफ करते हैं और समझते हैं कैसे करना है। सबसे पहले आप करोगे कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन कर लो, क्या करना है कंस्ट्रक्शन। तो आपने कंस्ट्रक्शन कर लिया, क्या किया, यहां पे एक लाइन ड्रॉ कर दिया परपेंडिकुलर, यहां पे आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है, और यहां पर भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ओके। इस परपेंडिकुलर का नाम आपने दे दिया एम, इस परपेंडिकुलर का नाम दिया एम और इस परपेंडिकुलर का नाम दे दिया एन, ओके। समझ में आ गया।
चलो तो हम लोग लिखेंगे ड्रा, हमने क्या किया, ड्रॉ कर दिया परपेंडिकुलर, है ना, A M perpendicular B C, ठीक है, एंड और क्या किया, डी एन परपेंडिकुलर किस सेगमेंट पे, सेगमेंट बी सी के ऊपर, ये भी। ओके, समझ में आया कैसे किया, ये आपने ड्रॉ कर दिया। अब इसके अंदर गौर करोगे आप तो आप इस ट्राइंगल के अंदर आ जाओ, है ना, तो ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ये काम आपको करना है पहले। आप प्रूफ करो, प्रूफ में आ जाओ, यहाँ पे मैं प्रूफ लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ मैं प्रूफ। तो आप प्रूफ में आ जाओ और प्रूफ में स्टार्ट करोगे, क्या दिया है, triangle A B C and triangle D B C have common base B C. जो कॉमन बेस है पूरा का पूरा मैंने सेंटेंस क्या किया, लिख दिया। अब इसलिए क्या होगा, हमारा area of triangle, area of triangle जो होगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल का नाम क्या है, ए एरिया ऑफ ट्राइंगल, कौन सा ट्राइंगल है, ऊपर वाला A B C, A B C. यहाँ पे प्रूफ करने में देखो मैं पूरा नहीं लिखा हूँ, यहाँ पे प्रूफ जो करना था area of triangle A B C upon area of triangle D B C equal to है A O upon D O, ठीक है। तो A B C upon area of triangle D B C, D B C, ठीक है, ये हो गया। ये किसके इक्वल होगा, जब बेस कॉमन होता है, बेस सेम होता है, तो हाइट क्या होता है, प्रोपोर्शन में होता है। तो हाइट क्या है हमारे पास, A M, A M upon D N, ठीक है। हम लोग कंस्ट्रक्शन से इसको लाए थे यहाँ पर। Areas of triangles with equal bases, bases proportional to, proportional to their corresponding sides, corresponding sides, ये पूरा लिख दोगे, ठीक है, ये आपको लिखना है। ये हो गया areas of triangle with equal bases proportional to their corresponding sides.
अब इसके बाद इसको नंबर वन दे सकते हो आप, इसको आप नंबर वन दे दो। इसको क्या दे दिया आपने, नंबर वन दे दिया। ये पूरा का पूरा नंबर वन यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हो गया नंबर वन, ठीक है। अब उसके अंदर ये ट्राइंगल में आ जाओ, किस ट्राइंगल के अंदर, ये वाला ट्राइंगल कौन सा, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, देख लेना, इस ट्राइंगल की बात हो रही है, इन दोनों ट्राइंगल के अंदर मैं लिखता हूँ in triangle A M O, A M O and triangle D N O, D N O, ठीक है। इन दोनों ट्राइंगल के अंदर देख रहे हैं ये अपोजिट एंगल है, ठीक है, और ये परपेंडिकुलर है तो ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, परपेंडिकुलर वाला जो पार्ट होता है ये 90 डिग्री होता है, ओके। तो दो एंगल इक्वल आ गया, कॉन्ग्रेंट आ गया, तो हम लोग लिखेंगे angle A M O congruent है angle D N O, reason डालोगे ईच 90 डिग्री, दोनों ही क्या है 90 डिग्री है। ये कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद वर्टिकली अपोजिट क्या है, A O M, A O M congruent है N O D, N O D, दिख रहा है ना, एन ओ डी कौन सा वर्टिकली अपोजिट है, तो यहाँ पे दिख रहा है ये पार्ट, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, वर्टिकली अपोजिट है। तो ऐसा पढ़ोगे ए ओ एम, यहाँ पे सी ओ डी, ठीक है, मैं सॉरी सी ओ डी बोल रहा हूँ, एन ओ डी आएगा। Clear, vertically opposite angle, vertically opposite opposite angle. तो आपने यहां लिख दिया वर्टिकली क्या है, अपोजिट है। तो ए टेस्ट ऑफ सिमिलरिटी से क्या होगा, दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे triangle A M O similar to, देखो बीच में क्या है ओ, तो ओ आना चाहिए बीच में, ठीक है। एन किसके इक्वल है, एम के, एन किसके इक्वल है, एन यहाँ पे परपेंडिकुलर, ये एम है, तो एन एम के, एम कहाँ पे है यहाँ पर देखो एम बीच में, तो एन भी कहाँ आएगा बीच में, ठीक है। अब उसके बाद लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में देख लो एन ओ डी, डी है, तो हमारे पास आएगा ओ एन डी, इस तरह से लिखेंगे ओ एन डी। तो ए किसके इक्वल है, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इसको सही कर लो। देखो ओ लास्ट में तो ओ आखिर में लिख दिया हमने, एम के इक्वल क्या है एन, तो एम और एन, और शुरू में यहाँ पे क्या है ए, तो यहाँ पे डी आएगा, डी एन ओ। ये ट्राइंगल क्या आ गया, D N O, A M O और डी एन ओ क्या सिमिलर आ गया। अब आगे आप लिखोगे corresponding side A M upon यहाँ पे डी एन, ठीक है, कैसे लिखा जाता मालूम है ना आपको, पता ही होगा। ए एम यहाँ पे लिया आपने, यहाँ पे ए एम लिया तो यहाँ पे क्या आएगा डी एन, तो बस ए एम हो गया, डी एन हो गया। यहाँ पे क्या लिखोगे एम ओ, तो यहाँ लिखोगे एम ओ के बाद डी ओ एन ओ, फिर इसके बाद पहला और लास्ट ये आएगा ए ओ अपॉन डी ओ, ठीक है। तो लिखोगे proportional sides of similar triangles, ठीक है, proportional sides of similar triangle. अब इसके अंदर देखो कुछ चीज़ें अपने को कॉमन दिखेगा, क्या कॉमन दिखेगा देखो, पहले वाले में A M upon D N है, A M upon D N, तो A M upon D N दिख रहा है, ये है A M upon D N. और बताओ मुझे प्रूफ क्या करना था, A O upon D O, तो A O upon D O है, देखो ए ओ अपॉन डी ओ है, ठीक है, दिख रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं A O upon D O किसके इक्वल है, A M upon D N, और A M upon D N किसके इक्वल होता है, ए बी सी के होता है। तो ये फर्स्ट, और इसको नंबर दे दो सेकेंड, इसको क्या दोगे नंबर सेकेंड, इसको हमने दे दिया भाई नंबर सेकेंड, तो ये हो गया आपका नंबर सेकेंड। तो लिखोगे from first and second, from first और सेकेंड से आपका ये प्रूफ हो जाएगा। क्या प्रूफ हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल, ये लिख दूंगा area of triangle A B C upon area of triangle D B C equal to होगा A O upon D O. ये प्रूफ हो गया। फ्रॉम किसे लिखोगे, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड से। कैसे प्रूफ हुआ मैंने बताया कि पहले हमने क्या निकाला, A B C upon D B C किसके इक्वल होता है, A M upon D N के, और A M upon D N जो है किसके इक्वल है, A O upon D O. तो हम लोग A M upon D N की जगह क्या लिख सकते हैं, ए ओ अपॉन डी ओ। तो हम लोग इसके जगह पे A M upon D N की जगह क्या लिख दिए, ए ओ अपॉन डी ओ। जैसे इसको लिखे तो क्या आ गया, ये आ गया, दिख रहा है। तो हम लोग प्रूफ कर दिए कि भाई A B C upon D B C, क्योंकि लेफ्ट साइड में तो था ही, सिर्फ हमने क्या किया राइट साइड को चेंज कर दिया। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो ये कंस्ट्रक्शन वाला क्वेश्चन है। क्या दिया है, पी एस ई और T S V, P S E और जो है T S V in triangle P S E, P S कितना दिया 4.4 दिया, एस ई कितना दिया 5.1 दिया, पी कितना दिया 5.5 दिया है।
और दिया है कि पी एस और टी एस का जो रेशो दिया है 5 और 3 का दिया है। ओके, कंस्ट्रक्ट करना है दोनों को, तो कैसे करोगे? देखो बच्चों ध्यान रखो, इसमें बच्चे प्रॉब्लम करते हैं। तो पहला बात याद रखने का है कि बनाना कौन सा है, है ना, ये बहुत डिफिकल्ट होता है। कई बच्चे पूछते हैं सर बनाना कौन सा है, पहले कौन सा अंदर बनेगा कौन सा बाहर बनेगा, वो कंफ्यूज होते हैं। तो इसके लिए मैं आइडिया दूंगा, ट्रिक दूंगा, इससे आप समझ जाओगे कैसे बनाना है, कौन सा अंदर और कौन सा बाहर। तो देखो पहले दिया कौन सा है बनाने वाला, पी एस है ना, P S S C. P S S C का मतलब कौन सा है, ये पहला वाला दिख रहा है आपको, पहला वाला बना हुआ है, पहले वाले का वैल्यू पूरा दिया हुआ है, तो वो ले लो आप। तो हम लोग लिए, और देखो शुरुआत कहाँ से करने का याद रखिए, शुरुआत देखो हमेशा एस, एस से क्यों किया है, क्योंकि इसमें क्या है कॉमन, कॉमन देखो कॉमन क्या है, एस कॉमन है ना, तो एस को कॉर्नर पे रखो। तो हमने एस को यहाँ पे रखना है, एस को यहाँ पर रखना और एक लंबी लाइन अपनी तरफ से खींच देना, आप ड्रॉ कर देना एक लंबी लाइन अपनी मर्जी से। तो यहाँ पे हो गया एस हो गया, ठीक है। अब क्या बोला है, दिया यहाँ पे पी एस, पी एस कितना दिया 4.4, पी एस कितना दिया 4.4, तो पी एस जो है 4.4 ले लेने का है। तो पी एस देखो यहाँ पे आएगा ऊपर की तरफ, है ना, पी यहाँ पे आएगा, तो ऐसा लेने का और इस तरह से ड्रॉ करोगे, है ना, फिर चांदा लेके प्रकार लेके इस तरह से ड्रॉ कर दोगे आप प्रकार लेके। फिर उसके बाद क्या लिखने का है, और क्या दिया है पी ई, पी कितना दिया 5.5, पी ई, ई फाइव हो गया। और क्या दिया भाई पी ई, और ए सी कितना दिया है, ए सी दिया 5.1, तो एस ई ले लो, एस ई यहाँ पे ई ले लिए, ये 5.1 दिया था, इसको 5.1 ले लिया हमने। इतना क्लियर हो गया। अब यहां से प्रकार रखोगे, यहां से रख के यहां पे कट करोगे तो तुम्हारा जो है ये वाला आ जाएगा, पी ई आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा पी, तो ये दोनों को ज्वाइन कर दोगे तो एक ट्रायंगल बन गया। इतना आप लोग बना ले तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता। अब है कि बाहर बनेगा कि अंदर, तो उस कॉन्सेप्ट को समझो। देखो पी एस कितना है 5 और टी एस कितना है 3, तो पी एस किस में आता है, तो पी एस देखो इसमें आ रहा है ना, तो ये वाला बड़ा रहेगा। पी एस किस में आ रहा है, इसके अंदर आ रहा है जो हमने बनाया है, तो ये क्या रहेगा, बड़ा रहेगा, ये बाहर की तरफ रहेगा। और टी एस कहाँ है, छोटा है, 3 है, तो टी एस कहाँ रहेगा, अंदर रहेगा। टी एस कहाँ रहेगा, अंदर रहेगा। समझ में आ गया? इससे ही आपको चेक करना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। अब उसके क्या करेंगे, अब इसको 5 हिस्से में डिवाइड कर दो, क्योंकि पी एस कितना है, 5 है, तो यहाँ पे 5 हिस्सा डिवाइड करोगे। ये देखो ये अपने हिसाब से एंगल ले लेना, इतना भी ले सकते तो भी चलेगा, इतना लोगे तो भी चलेगा। क्लियर? तो आप अपने हिसाब से ले लो, चलो मैं अपने हिसाब से ले लेता हूँ। इसको कितने हिस्से में बांटना है, 5 हिस्से में, इक्वल हिस्से में डिवाइड कर देने का। तो मैं इस तरह से रखूंगा प्रकार और कट करते जाऊंगा, 5 इक्वल पार्ट यहाँ पे रखा, फिर वही लेके यहाँ पे कट करूंगा, फिर वही लेके यहाँ पे कट करूंगा। तो इस तरह से 5 हिस्से में कट कर दिया। ओके, 5 हिस्से में कट करने के बाद अब अगला काम क्या करना आपको, इन दोनों को ज्वाइन कर लेना है। किसको, पांचवा वाला हिस्सा, एक दो तीन चार पाँच, मान लो वो पांचवा यहाँ पे रहा होगा तो इसको ज्वाइन कर लेने का, ठीक है। पांचवे को ज्वाइन कर लिया, हो गया ज्वाइन। अब उसके बाद अगला काम क्या करने का, यहाँ पे प्रकार रखने का, इस तरह कट करने का, ठीक है। यहाँ पे प्रकार रखने का, इस तरह कट करने का, यहाँ पे करने का, फिर इस तरह से कट करने का, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस है वही लेने का। देखो यहाँ पे क्या किया उसने, देखो इतना समझ में आया। देखो हमने क्या बना दिया, बाहर का पार्ट पूरा बना दिया, बाहर का पार्ट बना दिया। अब बनाना है अंदर का पार्ट। तो देखो क्या करने का, ये पार्ट पांच हिस्से में डिवाइड हो गया, एक हिस्सा, दो हिस्सा, तीन हिस्सा, चार हिस्सा, पांच हिस्सा। इसका एस है तो इसको क्या लोगे, S one, S two, S three, S four, S five. K रहेगा तो K one, K two, K three, K four, K five. समझ में आ गया। अब उसके बाद यहाँ पे पॉइंट को समझना, क्या करेंगे, अब यहाँ प्रकार लोगे, ये डिस्टेंस लोगे, यहाँ जितना डिस्टेंस इसका रहेगा ना सेम टू सेम, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डिस्टेंस रहेगा वही डिस्टेंस यहाँ रहेगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखोगे इससे और इसके बीच का जो डिस्टेंस है, यहाँ से रखकर ये जो डिस्टेंस बन रहा है तो ये डिस्टेंस भी यहाँ से यहाँ तक के बीच में रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कट मिल जाएगा आपको। ये कट मिलने के बाद फौरन क्या करोगे, इसको ज्वाइन कर दोगे। उसको क्या करोगे आप, इस तरह से ज्वाइन कर दोगे, ओके। सेम मेथड यहाँ पे अपनाना है, यहाँ पे कट मारना आपको, यहाँ पे कट मारना है, तो यहाँ पे भी, यहाँ पे रख के यहाँ कट मारोगे, यहाँ रख के यहाँ मारा, यहाँ रख के यहाँ मारा। फिर उसके बाद आप क्या करोगे, फिर इसका डिस्टेंस देखोगे, जो डिस्टेंस यहाँ रहेगा यहाँ पे रखने के बाद, तो यहाँ से रख के वो डिस्टेंस पे कट कर दोगे। अब यहाँ पे जो पॉइंट मिलेगा उसको क्या करोगे, मिला दोगे इस तरह से, ठीक है। और जैसे ही मिलाओगे वैसे ही तुम्हारा क्या होगा, पूरा का पूरा बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। क्लियर, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो आपका रहेगा हॉट क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है।